हेलो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप कभी WhatsApp को इंस्टोल करते हैं अपनी File Manager से तो कभी आप उसको open करते हैं वो दिखाती है Not Stored तो गाइस रिजन क्या होता है और इसका क्या solution मैं आपको बताने वाला हूँ तो सुरू से एंट तक इस वीडियो को देखिएगा और काफी अच्छी वीडियो है या अगर आप इसको समझ लेते हैं तो काफी अच्छा रहेगा आपके लिए तो चलिए गाइस वीडियो को तो सबसे पहले तो गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा आप कोई भी चीज फाइल मैनिजर से इंस्टॉल करते हैं प्ले स्टोर से डाउवलोड नहीं करते तो यहाँ पर आपको यह प्रोब्लम हर अप्लिकेशन पर आ सकती है अब मान लिए आपने गूगल से एक अप्ल लोड कर रहा होगा उस टैम को होगा ना कि अब को होगा तो इस वज़े से जो एप्लिकेशन है जो है नो टी स्टॉल दिखाती है तो गाइस मैं आप से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि उस एपके को डिलीट कर दीजिए और अपना जो है सबसे पहले जो है अपने प्ले स्ट आता हूं और उनको पता ही नहीं होगा अपडेट क्या होता है अपडेट कैसे करना है तो आप इस वीडियो को जरूर डिसलाइक करेंगे क्योंकि आपको नहीं पता है इसके बारे में मैंने भी काफी दफ़े यह चीज देखी है कि जब मुझे पता नहीं था इस बारे में मैं उसे एप्लिकेशन को स्टोल करता था और वह स्टोल नहीं होती थी रिजन यही रहता था कि वो जो honeymoon है वो अप्लिकेशन है too वो old है और WhatsApp में हमेशा अपडेट आते रहती हैं और ज्यादा पुराने अपडेट हो जाते हैं तो WhatsApp उसको support नहीं करता है डेटा जो है आपकी जो डेटा आते है वो इंकरेप्टेड बताने लग जाती है WhatsApp के अंदर तो आपको दियान लगना है कि प्ले स्टोर में जाएं प्ल WhatsApp Messenger जो है वो काफी बैटर है यहाँ पर मेरा फुली अपडेट है इसलिए मुझे ओपन का बटन दिखा रहा अगर होता तो जो है यहाँ पर अपडेट लिखावा आजाता और आपके मुबाइल में नहीं चल लाए तो आप जरूर देखेगा कि आपके मुबाइल में अपड अपडेट जरूर बताएगा अपके प्ले स्टोर में अपडेट जरूर बताएगा तो उसको अपडेट कर लिजे और उसके बाद जो है आप इंजोई करिए WhatsApp को आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी और अधरवाइस कोई और वीडियो मत देखेगा क्योंकि आपको बताई ज जाएगा तो गैस यह थी मेरी आज की वीडियो अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो गैस लाइक करना लाइक करने के साथ साथ हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई एंड टेक क्यार